नमस्कार साथियों, नॉलेज बैंक चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सभी साथियों? रेलवे रिक्वायरमेंट जीरो तीन स्लैश दो हज़ार अठारह के जो जनवरी में फॉर्म फिल हुए थे, ठीक है, आप देख सकते हैं। और ये जो आपके थे, ये जो RPF CONSTABLE में ट्रेडमैन के जो फॉर्म थे, ठीक है, जिसमें जनवरी में फिल होकर के और अब आपके एडमिट कार्ड आ चुके हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, एक एक दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट हुआ था और तीस एक तक, ठीक है, ये हुए हैं आपके। और जो आपके एग्ज़ाम की जो डेट बताई गई थी वो बताई गई थी मार्च एवं फरवरी में, नहीं सॉरी फरवरी एवं मार्च में, ठीक है। तो फरवरी में तो नहीं हो पाया, लेकिन मार्च में आपका अब एग्ज़ाम डेट का जो है एडमिट कार्ड आ चुके हैं। तो इसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि इसमें जो एग्ज़ाम की जो प्रक्रिया है वो क्या रहेगी और भर्ती की प्रक्रिया जो है वो किस प्रकार से रहेगी, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जो इसमें भर्ती की जो प्रक्रिया होगी वो सबसे पहले आपका जो सी बी टी टू होगा, सी बी टी होगा, ठीक है, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, ठीक है। देख सकते हैं आप, कंप्यूटर आधारित परीक्षा जो है सी बी टी सभी जोनल में आर पी एफ के द्वारा, ठीक है, आर पी एस एफ के लिए एक साथ आयोजित की जाएगी, जो कि आपका जो ट्रेडमैन का है जो इसके लिए, ठीक है। और आपका फिर जिसका एग्ज़ाम होने के बाद फिर आपका जो है फिजिकल होगा और आपका ट्रेड टेस्ट होगा, ठीक है, पीएमटी और जो आपके जो ट्रेड टेस्ट होगा फिजिकल के साथ ही, फिर आपका बाद में जो है मेडिकल वगैरह होगा। तो इसके संबंध में जो है आप लोगों ने अब चेक कर लिया होगा, यदि नहीं है तो आप इसको देख सकते हैं कि क्या-क्या होगा। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, कंप्यूटर बेस्ड, ठीक है। फिर भर्ती प्रक्रिया सभी चरणों में प्रवेश अभ्यर्थी द्वारा निर्धारित पात्रता शर्तें लागू करने के लिए ये होना चाहिए। आपका एडमिट कार्ड आएगा, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग जो है आपकी जो दसवीं की मांगी गई थी क्वालिफिकेशन, ठीक है, तो वो आपका आपके पास होना चाहिए। और बताया गया कि जो है दस्तावेजों पर रनिंग हैंडराइटिंग के द्वारा एक समान हस्ताक्षर किए जाने चाहिए, ठीक है। पीईटी, पीएमटी और टीटी में सम्मिलित होने के लिए जो है होने वाले सभी अभ्यर्थी के हस्ताक्षर और अंगूठों के दोनों के डिजिटल इम्प्रेशन लिए जाएंगे, ठीक है। और आपकी फिर ये जो आगे आता है, जो आपका जो रिजर्वेशन है, ठीक है, वो भी आपको मिलेगा यदि आप किसी रिजर्व कैटेगरी से हैं तो। अब यहाँ फिर इसकी जो रिक्तियाँ दी गई हैं कि किस किस प्रकार की आपकी इसमें वैकेंसी थी और किस कैटेगरी की कितनी थी, ठीक है। एज वगैरह का भी दिया गया है, ये सब आपका पीछे का काम था, लेकिन अब है आपका पहले टेस्ट की, टेस्ट के रिगार्डिंग क्या होगा आपका। देखिए भर्ती की जो प्रक्रिया है वो कंप्यूटर आधारित, पहला चरण जो होगा कंप्यूटर आधारित परीक्षा होगी आपकी, ठीक है। और ये जो जिस जिस भाषा में होगी, आप किसी भाषा में इस है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन थर्ड होगी, ठीक है। कुछ सारे कैंडिडेट कह रहे थे कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ये साफ साफ लिखा गया है। अभ्यर्थियों को सभी प्रश्नों का उत्तर देना अपेक्षित है और प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिया जाएगा, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक बटा तीन अंक काटा जाएगा, ठीक है। उत्तर न दिए जाने, उत्तर न दिए गए प्रश्नों के लिए कोई अंक न और न ही काटा जाएगा, ठीक है। यदि आप न नहीं देते हैं तो इसके बारे में आप ज़्यादा बात नहीं करते हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कि इसमें जो सिलेबस में या आपके एग्ज़ाम में क्या आएगा, क्या आने वाला है, ठीक है। तो इसमें जो मिनिमम क्राइटेरिया दिया गया है वो दिया गया है सीबीटी में पैंतीस परसेंट, सीबीटी परीक्षा में जो है थर्टी फाइव परसेंट प्राप्त अंक जो है प्राप्त करना है, ठीक है, आवश्यक है, मतलब कि आपको पैंतीस प्रतिशत अंक तो लेके आने ही आने हैं, ठीक है। और एससी और एसटी के लिए जो है तीस प्रतिशत आपको अंक लेके आने हैं, ठीक है। तो ये तो है आपका अंकों का कि ये मिनिमम, ये इसमें आप क्वालिफिकेशन क्वालिफाई ना समझें कि पैंतीस प्रतिशत और तीस प्रतिशत क्वालिफाई के लिए है, मिनिमम है। यदि इससे ऊपर या फिर ऊपर मेरिट में कोई नहीं मिलता है तो फिर ये पैंतीस प्रतिशत ही और तीस प्रतिशत ही मान्य होंगे, ये वो है। अब बात करते हैं कि आपका क्या कुछ होगा। तो आपका जो एग्ज़ाम होगा वो सिर्फ फोर्टी फाइव मिनट्स का होगा, ठीक है। और आपके जो प्रश्नों की संख्या होगी वो भी साठ होगी, आप देख सकते हैं साठ, ठीक है। अब कुछ कैंडिडेट्स कह रहे थे जो इसका जो पैटर्न होगा वो आरपीएफ का ही पैटर्न होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ ये आरपीएफ का पैटर्न नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि आरपीएफ में तो आपका जो है 120 नंबर का एग्ज़ाम होता है और 90 मिनट्स का था, ठीक है। लेकिन यहाँ केवल 45 मिनट और 60 क्वेश्चंस, ठीक है। देखिए रेशियो में तो सेम है, रेशियो में सेम है, पैंतालीस दूनी नब्बे और साठ दूनी एक सौ बीस, ठीक है। लेकिन यहाँ मिनट्स कम है, क्वेश्चन भी कम है।
तो फिर बात करते हैं सामान्य ज्ञान की। तो यहाँ जो है डिफरेंस इतना है कि आरपीएफ में जीके में जो है आपके, आपको पता है कि 50 क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और मैथ के आपको पता है कि 35 क्वेश्चन आते हैं, और जो आपकी रीजनिंग है, रीजनिंग के भी आपके 35 क्वेश्चंस आते हैं। और यहाँ जो है आपके इक्वल इक्वल पार्ट्स हैं तीनों, बीस बीस अंक के हैं तीनों, ठीक है। आपकी देख सकते हैं सामान्य ज्ञान 20 नंबर की है, अंक गणित आपका 20 नंबर का है, और सामान्य बुद्धि तर्क यानी कि रीजनिंग आपकी 20 अंक की है, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं क्या क्या पार्ट्स हैं इसमें। देखिए जो आपका सामान्य ज्ञान है उसमें आपके आसपास के परिवेश के समाज के संबंध में अभ्यर्थी के सामान्य जागरूकता का परीक्षण करना, ठीक है, और जो भी आपके रोज़मर्रा की घटनाएं हैं, ठीक है, रोज़मर्रा की वर्तमान घटनाएं हैं, यानी कि आपकी जो जनरल करंट अफेयर है आपकी वो, और इतिहास, भारतीय इतिहास, ठीक है, और कोई भी व्यक्ति, ठीक है, यदि किसी की डेथ हुई है या कोई विशेष फेमस प्लेस है उसके रिगार्डिंग, क्योंकि इससे भूगोल, अर्थशास्त्र, सामान्य राजनीति, ठीक है, भारतीय संविधान, ये मैं आपको बता देता हूँ। आप ये चीज़ें, भारतीय संविधान, खेल, ठीक है, और भारतीय इतिहास, कला संस्कृति, ये ज़रूर पढ़ के जाना, ठीक है। और आपका फिर देख सकते हैं गणित बीस अंक का है, ठीक है। यहाँ संख्याओं, पूर्ण संख्याओं, दशमलव अंशों और संख्याओं, मौलिक अंक गणितीय, परिचालन, प्रतिशत, अनुपात और समानुपात, औसत, ब्याज, लाभ, हानि, छूट, ठीक है, आपका जो तालिका है, पाई चार्ट जिसे बोलते हैं, ठीक है, और मेंसुरेशन, समय और दूरी, ठीक है, अनुपात और समानुपात, रेशियो एंड प्रोपोर्शंस, ठीक है। तो ये सब आएगा और आप इसकी अपनी तैयारी कर सकते हैं और आपका एडमिट कार्ड आ चुके होंगे, ठीक है। तो आप अपनी तैयारी अच्छे से कीजिए। Thank you साथियों।